नमस्कार प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी की पढ़ाई बहुत अच्छे से चल रही होगी और आप सभी अपने घरों में सुरक्षित होंगे। प्यारे बच्चों, आप जानते हैं हम एक लोकतांत्रिक देश में रहते हैं। जानते हैं सभी कि यहाँ पर सरकार के तीन अंग हैं। कौन-कौन से? विधानपालिका, न्यायपालिका और कार्यपालिका। इसमें जो न्यायपालिका है, आज हम उसका अध्ययन करेंगे। प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा आठ की राजनीति शास्त्र की पाठ्यपुस्तक सामाजिक एवं राजनीतिक जीवन भाग तीन का अध्याय पढ़ेंगे, जिसका नाम है न्यायपालिका। प्यारे बच्चों, इस अध्याय के अंतर्गत हम जानेंगे कि भारत में न्याय व्यवस्था कैसी है, न्यायपालिका किस तरह से भारतीय नागरिकों को उनके हक, उनके अधिकार प्रदान करती है। हम यह भी जानेंगे कि न्यायिक प्रक्रिया किस तरह से चलती है। तो आइए शुरू करते हैं अध्याय न्यायपालिका।
पहले ही पढ़ चुके हैं। चट्टानें खनिजों के समरूप तत्वों के यौगिक हैं। कुछ चट्टानें जैसे चूना पत्थर के खनिजों का योग है। यद्यपि 2000 से अधिक खनिजों की पहचान की जा चुकी है, लेकिन अधिकतर चट्टानों में केवल कुछ ही खनिजों की बहुतायत है। एक खनिज विशेष जो निश्चित तत्वों का योग है, उन तत्वों का निर्माण उस समय के भौतिक व रासायनिक खनिजों के विविध रंग, कठोरता, चमक, घनत्व तथा विविध क्रिस्टल पाए जाते हैं। खनिजों का वर्गीकरण करते हैं। सामान्य व वाणिज्यिक उद्देश्य हेतु खनिजों को निम्न प्रकार से वर्गीकृत। सर काटना काटना गड़बड़ हो गई। सामान्य व वाणिज्यिक उद्देश्य हेतु खनिज निम्न प्रकार से वर्गीकृत किए जाते हैं। खनिजों की उपलब्धता। खनिज कहाँ पाए जाते हैं? सामान्यतः खनिज अयस्कों में पाए जाते हैं। किसी भी खनिज में अन्य सर मैं रुक गई, मुझे लगा मेरे से बात कर रहे हो, मैंने उधर देख लिया।
खनिज कहाँ पाए जाते हैं? सामान्यतः खनिज अयस्कों में पाए जाते हैं। किसी भी खनिज में अन्य अवयवों या तत्वों के मिश्रण या संचयन हेतु अयस्क शब्द का प्रयोग किया जाता है। तभी है जब अयस्क में खनिजों का संचयन पर्याप्त मात्रा में हो। खनिजों के खनन की सुविधा इनके निर्माण व संरचना पर खनन सुविधा इसके मूल्य को निर्धारित करती है। अतः हमारे लिए मुख्य शैल समूहों को समझना अत्यंत आवश्यक है, जिनमें ये खनिज पाए जाते हैं। निम्न शैल समूह में प्राप्त होते हैं। पहला, आग्नेय या कायांतरित चट्टानों में खनिज दरारों, जोड़ों, भ्रंशों व विदरों में मिलते हैं। छोटे जमाव शिराओं के रूप में और बृहत जमाव परत के रूप में पाए जाते हैं। ये तरल अथवा गैसीय अवस्था में दरारों के सहारे भूपृष्ठ की ओर धकेले जाते हैं। ऊपर आते हुए ये ठंडे होकर जम जाते हैं। मुख्य धात्विक खनिज जैसे जस्ता, तांबा, जिंक और सीसा आदि इसी तरह शिराओं व जमावों के रूप में प्राप्त होते हैं। दूसरा है अवसादी चट्टानों में। अवसादी चट्टानों के अनेक खनिज संस्तरों या परतों में पाए जाते हैं। इनका निर्माण क्षैतिज परतों में निक्षेपण, संचयन व जमाव का परिणाम है। कोयला तथा कुछ अन्य प्रकार के लौह अयस्कों का निर्माण लंबी अवधि तक अत्यधिक ऊष्मा व दबाव का परिणाम है। अवसादी चट्टानों में दूसरी श्रेणी के खनिजों में जिप्सम, पोटाश, नमक व सोडियम सम्मिलित है। इनका निर्माण विशेषकर शुष्क प्रदेशों में वाष्पीकरण के फलस्वरूप होता है। तीसरा, खनिजों के निर्माण की एक अन्य विधि घटन है। के घुलनशील तत्वों के अपरदन के पश्चात अयस्क वाली अवशिष्ट चट्टानें रह जाती हैं। बॉक्साइट का निर्माण इसी प्रकार होता है। चौथा, पहाड़ियों के आधार तथा घाटी तल की रेत में जलोढ़ जमाव के रूप में भी कुछ खनिज पाए जाते हैं। ये निक्षेप पलेसर निक्षेप के नाम से जाने जाते हैं। इनमें प्रायः ऐसे खनिज होते हैं जो जल द्वारा घर्षित नहीं होते। इन खनिजों में सोना, चांदी, टिन व प्लेटिनियम प्रमुख है।
पांचवा, महासागरीय जल में भी विशाल मात्रा में खनिज पाए जाते हैं, लेकिन इनमें से अधिकांश के व्यापक रूप से विसरित होने के कारण इनकी आर्थिक सार्थकता कम है। फिर भी सामान्य नमक, मैग्नीशियम, ब्रोमाइन ज़्यादातर समुद्री जल से ही प्रगृहीत होते हैं। महासागरीय तली में मैग्नीज ग्रंथिकाओं में धनी है। बच्चों, आओ मैं आपको एक रोचक तथ्य बताऊँ। रैट होल खनन, क्या आप जानते हो भारत में अधिकांश खनिज राष्ट्रीयकृत हैं और इनका निष्कर्षण सरकारी अनुमति के पश्चात ही संभव है। किंतु उत्तर पूर्वी भारत के अधिकांश जनजातीय क्षेत्रों में खनिजों का स्वामित्व व्यक्तिगत व समुदाय को प्राप्त है। मेघालय में कोयला, लौह अयस्क, चूना पत्थर व डोलोमाइट के विशाल निक्षेप पाए जाते हैं। जोवाई व चेरापूंजी में कोयले का खनन परिवार के सदस्यों द्वारा एक लंबी संकीर्ण सुरंग के रूप में किया जाता है, जिसे रैट होल खनन कहते हैं। आपने देखा होगा चूहा भी करता है, उसी तरह से ये सर काटना, उसी तरह से ये खनन भी एक लंबी संकीर्ण सुरंग के रूप में किया जाता है, इसीलिए इसका नाम रैट होल खनन पड़ा। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने अवैध घोषित किया है और सलाह दी है कि इसे तुरंत रोक दिया जाना चाहिए। आओ बच्चों, मैं भारत अच्छे और विविध प्रकार के खनिज संसाधनों में सौभाग्यशाली है, यद्यपि इनका वितरण असमान है। ज़्यादातर खनिज प्रायद्वीपीय चट्टानों में कोयले, धात्विक खनिज व अन्य अनेक अधात्विक खनिजों के अधिकांश भंडार संचित हैं। प्रायद्वीप के पश्चिमी और पूर्वी पार्श्वों पर गुजरात और असम की सर काटना और असम की तलचटी चट्टानों में अधिकांश खनिज तेल निक्षेप पाए जाते हैं। प्रायद्वीपीय शैल क्रम के साथ राजस्थान में अनेक अलौह खनिज पाए जाते हैं। उत्तरी भारत के विस्तृत जलोढ़ मैदान आठ के खनिजों से लगभग विहीन है। आइए अब हम भारत के कुछ प्रमुख खनिजों के वितरण का अध्ययन करें। तो सबसे पहले हम बात करेंगे लौह खनिज की। लौह खनिज धात्विक खनिजों के कुल उत्पादन मूल्य के तीन चौथाई भाग का योगदान करते हैं। ये
न्यायिक प्रक्रिया को समझने के लिए एक कहानी के माध्यम से निचली अदालतों, उच्च न्यायालय और सर्वोच्च न्यायालय की प्रक्रिया को समझने के लिए आइए मैं आपको एक कहानी के माध्यम से इसे समझाती हूँ। प्रिय बच्चों, फरवरी 1980 को सुधा गोयल की शादी दिल्ली के लक्ष्मण से हुई।
और दिसंबर महीने में अचानक स्टोव फटने से आग लगने की वजह से सुधा गोयल की 2 दिसंबर 1980 को मृत्यु हो गई। सुधा के परिवार वालों का मानना था कि यह मात्र एक मौत नहीं थी, बल्कि हत्या थी। निचली अदालत में जब मुकदमा चला तो पड़ोसियों को गवाह बनाया गया और उसकी बिना पर जो सुधा थी, उनकी सास शकुंतला देवी, उनके जेठ सुभाष चंद्र और उनके पति लक्ष्मण को कारावास की सजा सुनाई गई। लेकिन इन सभी ने नवंबर उन्नीस सौ तिरासी को उच्च न्यायालय में एक याचिका दायर की और जब इस मामले की कार्रवाई उच्च न्यायालय में चली और वकीलों ने आपस में जिरह की तो सबूतों की अभाव की वजह से इन तीनों को अदालत ने बरी कर दिया। निचली अदालत ने इसी मुकदमे में उनको सजा सुनाई थी और उच्च न्यायालय ने सबूत ना होने की स्थिति में इन तीनों को बरी कर दिया था। 1980 के दशक में दहेज का मामला जो था वो कुछ संस्थाओं ने उठाया। 1985 में Indian federation of women lawyers ने एक जनहित याचिका सर्वोच्च न्यायालय में दायर की और सर्वोच्च न्यायालय में जब इस मुकदमे पर कार्रवाई हुई तो यह पाया गया कि वाकई में ही जो सुधा गोयल थी उनकी मृत्यु एक हत्या थी, सोची समझी हत्या थी। और इस मामले में उनके पति लक्ष्मण और उनकी सास शकुंतला देवी को कैद की सजा सुनाई गई, उन्हें दोषी माना गया। लेकिन सर्वोच्च न्यायालय ने उनके जो जेठ थे, जिनका नाम सुभाष चंद्र था, उन्हें सबूतों के अभाव में इस केस से बरी कर दिया। तो प्रिय बच्चों, देखा आपने, एक ही मामले को जब तीन अलग-अलग अदालतों में पेश किया गया तो किस तरह से सबूतों की वजह से फैसले जो थे वो बदले और अंततः जो निर्णय था, जो न्याय था, वो उस व्यक्ति को मिला वास्तव में। और इस बात से हमें क्या पता चलता है? यही कि न्याय प्रक्रिया लंबी भले ही हो, लेकिन अंततः न्याय जो है वो मिलता है। तो आपने देखा कि किस तरीके से तीनों अदालतों ने इस मुकदमे को अपने अपने ढंग से चलाया। आइए इसी अध्याय में आगे बढ़ते हैं इन न्यायालयों की स्थिति के बारे में।
करता है। तो लौह खनिज में सबसे पहला खनिज जो हम सर काटना।
लौह खनिज में सबसे पहले हम जिस खनिज का अध्ययन करेंगे, जिसे अंग्रेजी में आयरन ओर भी कहते हैं। लौह अयस्क एक आधारभूत खनिज है तथा औद्योगिक तथा औद्योगिक विकास की रीढ़ है। भारत में लौह अयस्क के विपुल संसाधन विद्यमान है। भारत उच्च कोटि के लौहांश युक्त लौह अयस्क से धनी है। मैग्नेटाइट सर्वोत्तम प्रकार का लौह अयस्क है, जिसमें 70 प्रतिशत लौहांश पाया जाता है। इसमें सर्वश्रेष्ठ चुंबकीय गुण होते हैं, जो विद्युत उद्योगों में विशेष रूप से उपयोगी है। दूसरा लोहे अयस्क का प्रकार है हेमेटाइट। हेमेटाइट सर्वाधिक महत्वपूर्ण औद्योगिक लौह अयस्क है, जिसका अधिकतम मात्रा में उपभोग हुआ है, किंतु इसमें लौहांश की मात्रा मैग्नेटाइट की अपेक्षा थोड़ी सी कम होती है। इसमें लौहांश 50 से 60 प्रतिशत तक, सर काटना, इसमें लौहांश 50 से 60 प्रतिशत तक पाया जाता है। भारत में लौह अयस्क की पेटियां। बच्चों, अब हम जानेंगे कि भारत में लौह अयस्क किन किन क्षेत्रों में पाया जाता है। पेटियां मतलब जो क्षेत्र हैं। सबसे पहले ओडिशा झारखंड पेटी। ओडिशा में उच्च कोटि का हेमेटाइट किस्म का लौह अयस्क मयूरभंज व केंदुझूर, सर काटना, केंदुझर, मयूरभंज व केंदुझर जिलों में बादाम पहाड़ खदानों से निकाला जाता है। इसी से सन्निध झारखंड के सिंहभूम जिले में गुआ तथा नोआमुंडी से हेमेटाइट अयस्क का खनन किया जाता है। दूसरी पेटी है दुर्ग बस्तर चंद्रपुर पेटी। ये पेटी महाराष्ट्र व छत्तीसगढ़ राज्यों के अंतर्गत पाई जाती है। छत्तीसगढ़ के बस्तर जिले में में अति उत्तम कोटि का हेमेटाइट पाया जाता है, जिसमें इस गुणवत्ता के लोह के चौदह जमाव मिलते हैं। इन खदानों का लौह अयस्क विशाखापट्टनम पतन से जापान तथा दक्षिणी कोरिया को निर्यात किया जाता है। तीसरी पेटी है बल्लारी चित्रदुर्ग चिकमंगलुरु तुमकुरु पेटी। कर्नाटक की इस पेटी में लौह अयस्क की बृहत राशि संचित है। कर्नाटक के पश्चिमी घाट में अवस्थित कुद्रेमुख की खानें शत प्रतिशत निर्यात इकाई है। कुद्रेमुख निक्षेप संसार के सबसे बड़े निक्षेपों में से एक माना जाता है। लौह अयस्क कर्दम रूप में पाइपलाइनों द्वारा मंगलुरु के निकट एक पतन पर भेजा जाता है।
अगली पेटी है महाराष्ट्र गोवा पेटी। ये पेटी गोवा तथा महाराष्ट्र राज्य के रत्नागिरी ज़िले में स्थित है। यद्यपि यहाँ का लोहा उत्तम प्रकार का नहीं है, तथापि इसकी दक्षता से दोहन किया जाता है। मार्मगोवा पतन से इसका निर्यात किया जाता है। आओ बच्चों, हम जरा इस चित्र को देखें। चित्र पाँच पॉइंट दो, इसमें लौह अयस्क उत्पादन में राज्यों का अंश दिखाई देख सकते हो बच्चों। यहाँ पर आपको एक वृत्तारेख दिख रहा है और आप देख सकते हो ओडिशा का सबसे अधिक प्रतिशत आपको इसमें दिख रहा है। उसके बाद आपका छत्तीसगढ़, कर्नाटक, झारखंड व अन्य राज्य आते हैं। तो उड़ीसा सबसे आगे है, ये है बयालीस प्रतिशत। तो बच्चों आप देख सकते हो इस वृत्तारेख में सबसे अधिक उड़ीसा में है बावन प्रतिशत, फिर छत्तीसगढ़ में सोलह प्रतिशत, कर्नाटक में चौदह प्रतिशत, झारखंड में ग्यारह प्रतिशत। इस तरह से आपको यहाँ पता चला इस चित्र को देख के कि सबसे अधिक मैग्नीज, सर काटना, इस चित्र को देख के आपको पता चला कि सबसे ज़्यादा लौह अयस्क जो है ओडिशा से निकलता है। हम अपना अगला खनिज देखें। अगला है मैग्नीज। मैग्नीज मुख्य रूप से इस्पात के विनिर्माण में प्रयोग किया जाता है। एक प्रतिशत में दर्शाया गया है 2016-17 के हिसाब से। तो बच्चों यहाँ देखो आप, प्रदेश 27 प्रतिशत, उसके बाद बारी है महाराष्ट्र 25 प्रतिशत, फिर ओडिशा 25 प्रतिशत, कर्नाटक 11 प्रतिशत, आंध्र प्रदेश 2 प्रतिशत। आओ बच्चों अब हम इस मानचित्र को देखें। मानचित्र में आपको महत्वपूर्ण भूम जिला भी तांबे का मुख्य उत्पादक है। राजस्थान की खेतड़ी खदानें भी तांबे के लिए प्रसिद्ध हैं। अगला है हमारा बॉक्साइट। यद्यपि अनेक अयस्कों में एल्यूमीनियम पाया जाता है, परंतु सबसे अधिक एल्यूमीनियम क्ले जैसे दिखने वाले पदार्थ बॉक्साइट से ही प्राप्त किया जाता है। बॉक्साइट निक्षेपों की रचना एल्यूमीनियम सिलिकेटों से समृद्ध व्यापक भिन्नता वाली चट्टानों के विघटन से होती है। एल्यूमीनियम एक महत्वपूर्ण धातु है क्योंकि यह लोहे जैसी शक्ति के साथ-साथ अत्यधिक हल्का एवं सुचालक भी होता है। इसमें अत्यधिक घात व धैर्यता भी पाई जाती है। भारत तथा बिलासपुर कटनी के पठारी प्रदेशों में पाई जाती हैं। बच्चों आओ इसका वृत्तारेख हम देखें चित्र 5.6 में।
आप देख सकते हो बच्चों, सबसे अधिक बॉक्साइट ओडिशा से निकल रहा है, उसका प्रतिशत सबसे अधिक है। फिर गुजरात, फिर झारखंड, फिर छत्तीसगढ़, फिर महाराष्ट्र, अन्य में दो प्रतिशत। अब बच्चों, हम इन दोनों खनिजों के बारे में मानचित्र में फिर से देखेंगे। हमारा मानचित्र महत्वपूर्ण खनिजों वाला। तो बच्चों देखो, बॉक्साइट का कहाँ कहाँ वितरण है, इसका चिन्ह भी देखो। आप देख सकते हो बॉक्साइट अमरकंटक, कटनी, बिलासपुर, कोरापुट, मेकाले इत्यादि जगह हमें दिखाई दे रहा है। और अभ्रक गया, अजमेर, बेबर, नेल्लोर, इस तरह से हमें मानचित्र में अलग-अलग क्षेत्र दिख रहे हैं। बच्चों, मानचित्र में लौह अयस्क निर्यातक पतन भी दिखाई दे रहे हैं। आप सबको पता है कि पतनों से हमारा व्यापार होता है, निर्यात किया जाता है, तो इन पतनों से लौह अयस्क का निर्यात विदेशों में होता है। सबसे पहले हम देखेंगे पारादीप, जो उड़ीसा की तरफ है। सर काटना। पारादीप जो ओडिशा में है। उसके बाद विशाखापट्टनम पतन आपको दिख रहा है, समझ लिया है। आओ बच्चों हम आगे बढ़े। बच्चों हम बात करते हैं खनिजों के संरक्षण की। खनिजों के संरक्षण की बात नहीं सर, काटना काटना गड़बड़ हो गया। बच्चों आपको मैं एक रोचक तथ्य बताती हूँ। एल्यूमीनियम की खोज के बाद सम्राट नेपोलियन तृतीय अपने कपड़ों पर एल्यूमीनियम से बने हुक व अपने खास मेहमानों को एल्यूमीनियम से बने बर्तनों में भोजन कराता तथा आम मेहमानों को सोने व चांदी के बर्तन में भोजन परोसा जाता। इस घटना के 30 वर्ष बाद पेरिस में भिखारियों के पास एल्यूमीनियम के बर्तन एक आम बात थी। तो बच्चों, कैसा लगा इस घटना को जानकर कि एल्यूमीनियम इतना सस्ता हो गया कि भिखारियों के पास भी आ गया, जिसे सम्राट नेपोलियन बहुत ही मूल्यवान समझता था। तो बच्चों आओ अब हम आगे बढ़े और हमारे अधात्विक खनिजों की आपको बताया था जिनमें धातु का उपयोग नहीं होता है। इसमें सबसे पहले आता है अभ्रक। अभ्रक एक ऐसा खनिज है जो प्लेटों अथवा पत्रण क्रम में पाया जाता, पाटन आसानी से हो सकता है। ये परतें इतनी महीन हो सकती हैं कि इसकी एक हज़ार परतें कुछ सेंटीमीटर ऊंचाई में समाहित हो सकती हैं। ऋषि काले, हरे, लाल, पीले अथवा भूरे रंग का हो सकता है। इसकी सर्वोच्च सर काटना परा इसकी सर्वोच्च परावैद्युत शक्ति, ऊर्जा ह्रास का निम्न गुणांक, विसंवाहन के गुण, उच्च वोल्टेज की प्रतिरोधिता के कारण अभ्रक विद्युत व इलेक्ट्रॉनिक उद्योगों में प्रयुक्त होने वाले अपरिहार्य खनिजों में से एक है। अभ्रक के निक्षेप छोटा नागपुर पठार के उत्तरी पठारी किनारों पर पाए जाते हैं। बिहार झारखंड की कोडरमा, गया, हजारीबाग पेटी अग्रणी उत्पादक है। राजस्थान के मुख्य अभ्रक उत्पादक क्षेत्र अजमेर के आसपास हैं। आंध्र प्रदेश की नेल्लोर अभ्रक पेटी भी इसी देश की सर काटना अभ्रक पेटी देश की महत्वपूर्ण उत्पादक पेटी है। आओ बच्चों, अब हम बात करते हैं चट्टानी खनिजों की, जिसमें चूना पत्थर का हम यहाँ विवरण आपको दे रहे हैं। चूना पत्थर कैल्शियम या कैल्शियम कार्बोनेट तथा मैग्नीशियम कार्बोनेट से बनी चट्टानों में पाया जाता है। ये अधिकांशतः अवसादी चट्टानों में पाया जाता है। चूना पत्थर सीमेंट उद्योग का एक आधारभूत कच्चा माल होता है और लोह प्रगलन की भट्टियों में ये अनिवार्य है। आओ बच्चों, मैं आपको चित्र पाँच, इसमें चूना पत्थर उत्पादन में राज्यों का अंश प्रतिशत में दर्शाया गया है। आप यहाँ देख सकते हो, सबसे अधिक चूना पत्थर राजस्थान से निकलता है 21 प्रतिशत, उसके बाद मध्य प्रदेश 11 प्रतिशत, फिर आंध्र प्रदेश 11 प्रतिशत, छत्तीस प्रतिशत, गुजरात 8 प्रतिशत, तमिलनाडु 8 प्रतिशत, तेलंगाना 8 प्रतिशत, अन्य 13 प्रतिशत। खनन को घातक उद्योग बनने से रोकने के लिए दृढ़ सुरक्षा विनियम, सर काटना, विनियम रोकने के लिए दृढ़ सुरक्षा विनियम और पर्यावरणीय कानूनों का क्रियान्वयन अनिवार्य है। आओ बच्चों, अब हम बात करते हैं खनिजों का संरक्षण। बच्चों, आप सबको पता है, अगर हम खनिजों का इस तरह उपयोग करते रहे तो आने वाले कुछ सालों में खनिज खत्म हो जाएँगे और अगर खनिज खत्म हो गए, समाप्त हो गए, तो आगे का जीवन हमारे लिए बहुत ही मुश्किल भरा होगा। तो जिन खनिज संसाधनों के निर्माण व संग्रहण में लाखों वर्ष लगे हैं, हम उनका शीघ्रता से उपभोग कर रहे हैं। खनिज निर्माण की भूगर्भिक प्रक्रियाएँ इतनी धीमी हैं कि उनके वर्तमान उपभोग की दर की तुलना में उनके पुनर्भरण की दर अपरिमित रूप से थोड़ी है। इसीलिए खनिज संसाधन सीमित तथा अनवीकरणीय योग्य है। समृद्ध खनिज निक्षेप हमारे देश की अत्यधिक मूल्यवान संपत्ति है, लेकिन ये अल्पजीवी है। अयस्कों के सतत उत्खनन से लागत बढ़ती है, क्योंकि खनिजों के उत्खनन की गहराई बढ़ने के साथ उनकी गुणवत्ता घटती जाती है।
आपने खनिज संसाधनों को प्रयोग करने के लिए एक तालमेल युक्त प्रयास करना होगा। पहला, निम्न कोटि के अयस्कों का कम लागत पर प्रयोग करने के लिए उन्नत प्रौद्योगिकियों का सतत विकास करते रहना होगा। दूसरा, धातुओं का पुनःचक्रण, रद्दी धातुओं का प्रयोग तथा अन्य प्रतिस्थापनों का उपयोग भविष्य में हमारे खनिज संसाधनों के संरक्षण के उपाय हैं। सर टाइम देखना। आओ बच्चों, मैं आपसे कुछ प्रश्न पूछूं। बच्चों, खनिज क्या है? उत्तर, भूवैज्ञानिकों के अनुसार खनिज एक प्राकृतिक रूप से विद्यमान समरूप तत्व है जिसकी एक निश्चित आंतरिक संरचना है। खनिज प्रकृति के अनेकों रूप में पाए जाते हैं। अगला प्रश्न, बच्चों, रैट होल खनन किए जाने वाला खनन। उत्तर, एक लंबी संकीर्ण सुरंग के रूप में किए जाने वाला खनन। लौह अयस्क में प्रथम स्तर, सर काटना, लौह अयस्क में प्रथम, लौह अयस्क में प्रथम स्थान पर कौन सा राज्य है? ऑप्शन झारखंड, कर्नाटक, छत्तीसगढ़, ओडिशा। सही उत्तर है ओडिशा। मैंगनीज के उत्पादन में सर्वप्रथम किस राज्य का नाम आता है? ऑप्शन आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश। सही उत्तर है मध्य प्रदेश। सर हो गए, मेरे को लगता है तीन बहुत है, है ना, वरना टाइम ज़्यादा हो जाएगा।
तो प्यारे बच्चों, देखा आपने किस तरह से भारतीय न्यायपालिका भारतीय नागरिकों के हितों की सुरक्षा करती है, किस तरह से न्याय व्यवस्था के तहत भारतीय नागरिकों को उनके अधिकार प्राप्त करने में सहायता करती है। आपने यह भी देखा कि न्याय प्रणाली के अंतर्गत कुछ खास तरह के शब्द सारणी जैसे बरी करना, मुआवजा, अपील आदि, इन सभी के बारे में भी आप अच्छे से जान गए होंगे। प्यारे बच्चों, मैं यह भी उम्मीद करती हूँ कि भविष्य में अगर कोई ऐसी परिस्थिति आ जाती है तो आपको पता होगा कि किस तरीके से न्याय लेने के लिए, अपने हितों की सुरक्षा करने के लिए न्यायपालिका की मदद ली जा सकती है। धन्यवाद।